हिंदी में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS Hindi.
नमस्कार, मैं हूं Om Dwivedi, स्वागत करता हूं आपका StudyIQ IAS Hindi के इस प्लेटफॉर्म पे और स्वागत है आपका मेरे Current Burning Issues में। आज जो मैं टॉपिक आपके साथ डिस्कस करने वाला हूं वो अपने आप में एक मेंस का क्वेश्चन है। कैसे? क्या संयुक्त राष्ट्र को अधिक लोकतांत्रिक होने की आवश्यकता है? ये बात राजनाथ सिंह जी ने seventy fifth UN peace keeping day के दौरान कही और आप पूरी खबर देख सकते हैं। पूरी खबर में United Nation needs to be more democratic and representative, ऐसा राजनाथ सिंह जी ने कहा। उन्होंने कई सारे मुद्दे हैं जो वो उठाए और जो हमें जानने भी ज़रूरत है, और क्योंकि ये मेन से डायरेक्ट लिंक करता है तो एज ए स्टूडेंट हमें इसके बारे में पूरी जानकारी होनी भी चाहिए। ठीक है, चलिए पूरा इसके बारे में थोड़ा सा समझ लेते हैं कि क्या है UNSC और इसके अलावा ऐसे क्या-क्या मुद्दे हैं जिनको बार-बार फोकस किया जा रहा है। तो जब भी ऐसे आर्टिकल आते हैं तो उसके जो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं वो आपको लिख लेने चाहिए। जैसे कि अगर मैं UNSC की बात करूं तो UNSC है जो, उसका जो मुख्य उद्देश्य है वो है आपका पीस और स्टेबिलिटी को क्रिएट करना, वो भी कहाँ? वर्ल्ड के लेवल पर। वर्ल्ड के लेवल पर शांति और स्थिरता को मेंटेन करना, शांति और स्थिरता को मेंटेन करना, मतलब कि पीस एंड स्टेबिलिटी के बारे में हम बात कर रहे हैं। और यहां पर आपको ये बात समझनी होगी कि पीस और स्टेबिलिटी की जो बात कर रहे हैं तो उसमें UNSC के 10 नॉन परमानेंट मेंबर होते हैं अगर आप इसके स्ट्रक्चर की बात करेंगे, और 5 इसके परमानेंट मेंबर होते हैं। 5 जो परमानेंट मेंबर हैं उनमें हैं आपके यूएस, यूके, Russia, CHINA और France. और ये जो नॉन परमानेंट मेंबर होते हैं इनका 2 साल का टेन्योर होता है। और अगर आप भारत की बात करेंगे तो भारत आठ बार, आठ बार नॉन परमानेंट मेंबर रह चुका है। लेकिन जो मेन मुद्दे हैं तो हम बात कर रहे हैं पीस और स्टेबिलिटी की, लेकिन हम अगर इनको ही देखते हैं, स्पेशली इन तीनों की अगर मैं बात करूं यूएस, रशिया और चाइना की, तो यूएस का इन्वॉल्वमेंट आपको अफगानिस्तान में आपको इनका रोल पता है और आपको ईरान में भी इनका रोल पता है। रशिया है जो वो यूक्रेन के साथ युद्ध में शामिल है और चाइना है जो हर अगले दिन ताइवान के साथ झड़प में शामिल दिखाई देता है। तो ये कैसा ऑर्गेनाइजेशन है जो खुद पीस और स्टेबिलिटी की बात करता है और जिसके मेन जो परमानेंट मेंबर हैं उनमें से मेन मेंबर्स को कई बार देखा गया है कि वो खुद ही युद्ध, युद्ध में लिप्त रहते हैं। तो एक सवाल तो ये भी उठ रहा है। इसके अलावा इनके पास एक वीटो पावर है। वीटो क्या है ये वीटो पावर?
वीटो पावर से मेरा कहने का मतलब है कि ये जो परमानेंट फाइव हैं, मतलब जो मेन यहाँ के पांच मेंबर हैं, पांच परमानेंट मेंबर हैं, इनके पास एक वीटो पावर है जो कि इनको ये पावर देती है, जो कि इनको ये शक्ति देती है कि अगर ये किसी चीज़ को रोकते हैं, अगर किसी भी रेजोल्यूशन को जो यहाँ पर आता है, या ये जो नॉन परमानेंट मेंबर्स हैं या कोई अपने देश में हो रही कोई ऐसी गतिविधि वहाँ पर अगर रेजोल्यूशन के तौर पर लेकर के आते हैं और अगर इनमें से कोई उससे एग्री नहीं है, कोई एक भी एग्री नहीं है, मान लीजिए चार एग्री हैं और एक एग्री नहीं है, तो भी वो रेजोल्यूशन खारिज हो जाता है। जैसे कि हम एग्जाम्पल के तौर पर हाफिज सईद वाला एग्जाम्पल ले सकते हैं। हाफिज सईद वाला जो एग्जाम्पल है उसमें हमें ये मुंबई अटैक के साथ उनका डायरेक्ट लिंक पाया गया और फिर जब हमने ये रेजोल्यूशन यूएन में लाया तो उसके बाद चाइना ने वीटो कर दिया। अब जैसे ही चाइना ने वीटो किया तो मामला खारिज हो गया। तो ये जो वीटो पावर है ये कहीं ना कहीं पॉजिटिव के साथ साथ निगेटिव भी है, जिसमें कि वो अपने हित की, ये जो देश हैं वो अपने हित की बात भी करते हैं कहीं ना कहीं, है ना। तो यहाँ पर क्या है कि कुछ चेंजेस जो रेजोल्यूशन के तौर पर हैं, आप कह सकते हैं कि कुछ बदलाव लाने की भारी आवश्यकता है। जैसे कि अगर हम भारत की बात करते हैं तो भारत को किन फ्रंट पे आप इग्नोर नहीं कर सकते। आप कैसे इग्नोर कर सकते हैं ऐसे देश को जो जनसंख्या के मामले में, जो पॉपुलेशन के मामले में सबसे नंबर वन पर है। आप कैसे इग्नोर कर सकते हैं ऐसे देश को जो अर्थव्यवस्था यानी कि इकोनॉमी के मामले में one of the top countries में से एक है। आप कैसे कर सकते हैं इग्नोर ऐसे देश को जिसकी आर्मी है जो वो वर्ल्ड की जो सबसे अच्छी आर्मीज हैं उनमें से एक है। आप नहीं इग्नोर कर सकते उनमें से। तो जब इतनी चीज़ें भारत के पास यहाँ पर मौजूद हैं तो भारत को भी वहाँ पर रिप्रेजेंटेशन होना चाहिए। अब भारत ऐसा नहीं है कि सिर्फ अपने रिप्रेजेंटेशन की बात करता है, वो यहाँ पर ये बात करता है कि आपने इस ऑर्गेनाइजेशन में, ये जो बहुत मुख्य ऑर्गेनाइजेशन है, बहुत इंपॉर्टेंट ऑर्गेनाइजेशन है, यहाँ पर बहुत सारे ऐसे देश, बहुत सारे ऐसे देशों को इग्नोर किया है जिनके साथ जिनका मतलब बहुत बड़ा रिप्रेजेंटेशन है। जैसे कि आपने अफ्रीका है जो, उसको इग्नोर कर रखा है। अफ्रीका से क्या वहां पर, अफ्रीका से क्या वहां पर रिप्रेजेंटेशन नहीं होना चाहिए? क्या वहां पर साउथ अमेरिका से रिप्रेजेंटेशन नहीं होना चाहिए? क्या वहां पर ये जो साउथ ईस्ट वाले देश हैं वहां से रिप्रेजेंटेशन नहीं होना चाहिए? तो कहने का मतलब कि बड़े-बड़े ऐसे ग्रुप जो आपने इग्नोर किए हैं इसमें, उनको भी यहाँ पर शामिल होना चाहिए। अब इस तरह की जो डिमांड है वो आज से नहीं है। देखिए कोविड के बाद से है ना, कोविड में आपसे क्या उम्मीद है, क्योंकि आपने ये ये व्यवस्था की है और आपने ये कह सकते हैं कि आपने दारोमदार संभाला है कि हम पूरे वर्ल्ड में हो रही जो स्टेबिलिटी या पीस है तो वो हम यहाँ पर रख, मतलब पूरे वर्ल्ड में इसको एस्टेब्लिश करेंगे। अब जब कोविड नाइन्टीन का समय आया तो उस वक्त आपकी ओर देखेगा कोई या दूसरे देश की ओर देखेगा, क्योंकि आपने यहाँ पर जिम्मेदारी ली है तो पूरे वर्ल्ड में जब इस तरह की महामारी आती है तो दूसरे देश जो छोटे देश हैं स्पेशली वो आपकी ओर देखेंगे और आपका वहां पर फोकस क्या है कि पहले हम अपने आप को तो सुरक्षित करें। तो जब आप अपने आप को सुरक्षित कर रहे हैं, दूसरे को इग्नोर कर रहे हैं, तो वहां पर क्या है कि आपका जो रिप्रेजेंटेशन है, आपका जो लीडरशिप है, वो कहीं ना कहीं हिली हुई दिखाई देती है। तो इसकी वजह से ये जो डिमांड है कोविड नाइन्टीन के समय से, रशिया के यूक्रेन के साथ जब ये वॉर चला है, तो जिसकी वजह से बहुत सारे संकट, जैसे कि आप खाद्य संकट को शामिल कर सकते हैं इसमें, एनर्जी के संकट को शामिल कर सकते हैं इसमें, तो इस तरह के जब संकट सामने आते हैं तो फिर आपकी ओर देखा जाता है। और जब आपकी तरफ से एक रिजल्ट नहीं मिलता या कैसे सॉल्यूशन नहीं मिलता, समाधान जो है वो जब अप्रोप्रिएट नहीं मिलता, प्रॉपर समाधान जब नहीं मिलता, तो फिर क्या है कि भारत को, आपको नहीं लगता कि यहाँ पर इस तरह के कदम या इस तरह की बात वहां पर कहनी चाहिए कि भाई आपको या तो रिप्रेजेंटेशन बढ़ाना चाहिए, और अगर एक और बात भी है यहाँ पर कि अगर यहाँ पर रिप्रेजेंटेशन नहीं बना रहे तो क्या ऐसा कोई और, ऐसा कोई दूसरा ऑर्गेनाइजेशन या ऐसा कोई दूसरा ग्रुप एस्टेब्लिश करने की क्या ज़रूरत नहीं आ चुकी है? तो ये कह सकते हैं आप कि अगर ये चीज़ यहाँ पर नहीं होती है, कि अगर रिप्रेजेंटेशन यहाँ पर नहीं होता तो एक दूसरा ग्रुप बनाने का समय आ गया है, क्योंकि ये जो जियोपॉलिटिक्स है उसमें अब काफ़ी बड़े बदलाव देखने को मिल रहे हैं, जिसमें कि भारत है जो उसकी भूमिका एक उभर के आ रही है, क्योंकि हमारे यहाँ डेमोग्राफिक डिविडेंड है जो वो काफ़ी, और आपको जैसा कि पता है कि किसी भी देश के अगर आप उन्नति की बात करें तो वहाँ इकोनॉमिक फैक्टर बहुत मैटर करता है, और हमारे पास जो हमारा जो इकोनॉमिक फैक्टर है वो कहीं ना कहीं सीधे डेमोग्राफिक डिविडेंड से जुड़ा है, जो कि हमारे यहाँ पर जो आत्मनिर्भर आत्मनिर्भर भारत बनाने की योजना जो चल रही है, जिसमें हम अलग-अलग फील्ड में, जैसे कि आप डिफेंस का फील्ड ले सकते हैं, बैंकिंग का फील्ड ले सकते हैं, फाइनेंस का फील्ड ले सकते हैं, हेल्थ का फील्ड ले सकते हैं, एजुकेशन का फील्ड ले सकते हैं, इन सभी में अल-, अलग-अलग कौशल का फील्ड ले सकते हैं। आप अलग-अलग क्षेत्रों में हम लोग विकास कर रहे हैं। तो जब यहाँ पर भारत इस लेवल पर आगे बढ़ रहा है तो उससे जुड़े हुए जो भी उसके साथ जो एलाई कंट्री है, छोटे देश हैं, वो उस पर कहीं ना कहीं डिपेंडेंट है। और अपने आप में भारत एक, एक, एक तबके का, कह सकते हैं, एक तबके का रिप्रेजेंटेशन कर रहा है। तो जब भारत अपने आप में एक रिप्रेजेंटेशन कर रहा है तो उसका इस तरह के ऑर्गेनाइजेशन में होना बहुत ज़रूरी है। तो ये सारी चीज़ें हैं जो वो इस आर्टिकल में कही गई हैं। तो आपको भी इस तरह के जब भी आर्टिकल आते हैं तो कुछ चीज़ों पर ध्यान रखना होता है कि और इस तरह के पॉइंट्स हैं जो वो लिख लेने चाहिए। तो मेरे ख्याल से ये इन्फॉर्मेशन आपको पसंद आई होगी। तो आगे बढ़ने से पहले मैं आपको एक इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन दे देता हूँ। ये हमारे P to I batch से रिलेटेड है।
P2I बैच हमारा लॉन्च हो चुका है तीन भाषाओं में, इंग्लिश, इंग्लिश और हिंदी। आप किसी भी माध्यम से अपनी प्रिपरेशन करना चाहते हैं तो उस केस में आप StudyIQ को ज्वाइन कर सकते हैं। P2I बैच है जो, इसके अंदर बहुत स्पेशल फैसिलिटी है कि हम आपकी प्री और मेंस का जो इंटीग्रेटेड कोर्स होता है, जो आपका फाउंडेशन है, वो तो करवाते ही करवाते हैं, और जब आप प्री क्वालिफाई कर लेते हैं तो उसमें हम आपको एकोमोडेशन यानी कि आपको हम अपने पास यहाँ दिल्ली बुला लेते हैं और फिर अपनी जो आगे की मेंस और इंटरव्यू की तैयारी है वो यहाँ रहकर ही आपको करनी होती है इस बैच के, अगर आप इस बैच में एनरोल करते हैं अपने आप को दो। तो इसकी अगर मैं शुरुआत बताऊं तो 19 जून से इसकी शुरुआत हो रही है शाम के 6 बजे और इसकी फ़ीस है 29,999। लेकिन ये फ़ीस तब है जब आप मेरा कोड ओम लाइव का इस्तेमाल करेंगे। ओम लाइव का कोड इस्तेमाल करते ही आपको इस बैच में 29,999 में एडमिशन मिल जाएगा। तो अगर आपको ये इन्फॉर्मेशन पसंद आई है तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कर दीजिएगा। इसके अलावा अगर आप मेरे साथ करंट अफेयर्स में जुड़े रहना चाहते हैं तो Om Dwivedi StudyIQ ये चैनल है टेलीग्राम का, इसको आप प्लीज़ ज्वाइन कर लीजिए। आप कुछ कमेंट्स, आप अगर मुझे कुछ सजेशन देना चाहें तो कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं और या मुझे लिख सकते हैं om dot Narayan at the rate study I Q dot com में। जल्दी मिलेंगे अगले लेक्चर में, तब तक के लिए धन्यवाद।
हिंदी में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS Hindi.